हाई फ्रेंड्स चलिए आज हम बात करते हैं नाइट्रोजन साइकल के बारे में जैसा कि हम सभी जानते हैं कि एट्मॉस्फियर में नाइट्रोजन से परसेंट से लेकर 80 परसेंट तक है प्रॉब्लम यह है कि प्लांट इसको डारेक्टली नहीं ले सकता जब तक इसको नाइ लैग्यूमिनस प्लांट मेंली लैग्यूमिनस प्लांट लैग्यूमिनस प्लांट वो होते हैं जो कि पल्स वाले डाल वाले प्लांट होते हैं वो लैग्यूमिनसी फैमली को बिलॉग करते हैं तो लैग्यूमिनस प्लांट जो है उस नाइट्रोजन को ले पाते हैं क्योंक को nitrate or nitrite की form में convert कर देता है और जिसे plant की root neodule में fix कर दिया जाता है यह एक symbiotic association का example है symbiotic association में आपको बता दूं क्या होता है when two organism lives together and beneficial for each other this is known as symbiotic association or mutualism जब दो organism एक साथ रहते हैं और दोनों एक दूसरे को benefit पहुचाते हैं तो उसे हम symbiotic association या mutualism कहते हैं यहाँ पर rhizobium leguminisorum bacteria root nodules में रह रह रहा है तो plant की root nodules जणों की गाठियों से रहने के लिए space देती है जगे देती है जबकि बदले में वो nitrogen को fix करके plant को देता है तो जिससे plant protein बना पाता है तो यह symbiotic association का बहुत ही अच्छा example है तो nitrogen को root nodules में rhizobium bacteria के द्वारा fix किया जाता है और इस process को nitrification कहते हैं और कभी-कभी जो nitrogen है उसे ammonia की form में fix करके plant को दिया जाता है तब यह process ammonification के नाम से जानी जाती है और bacteria को ammonifying bacteria कहते हैं जिसका एक बहतरीन example है pseudomonas, pseudomonas एक ammonifying bacteria है इसी तरीके से nitrosomonas, nitrobacter, agitobacter यह सब भी nitrogen fixing bacteria है जो nitrification की process में help करते हैं कौन से? nitrosomonas, agitobacter, nitrobacter, etc. इसमें कुछ free living है और कुछ जो हैं वो soil में रहते हैं तो यह तो हुआ nitrification और ammonification मगर साथी साथ कुछ गलत bacteria भी होते हैं जो बड़ी मुश्किल से nitrate और nitrite की form में nitrogen को fix करके दिया गया है plant को यह गलत bacteria, denitrifying bacteria हम जिनको कहते हैं इसको फिर से nitrogen की form में break कर देते हैं जो कि अब plant के किसी काम की नहीं रहती क्योंकि free nitrogen को plant directly ले नहीं सकता तो यह गलत काम जो है इसे कहते हैं denitrification और यह जो bacteria है उन्हें denitrifying bacteria कहते हैं तो अब यह nitrogen फिर से atmosphere मिल जाती है अब यह तब तक plant नहीं उसकर पाएगा जब तक इसे दुबारा nitrate और nitrate की form में convert ना किया जाए तो इस तरीके से nitrogen जो है वो plant को मिल जाती है और plant उसे protein बनाता है और plant जब protein उसकी बनाता है तो वो खुद तो इस्तमाल करता ही है और बाकी organism और जो टेरेस्टिल जमीन पर रहने वाला organism है वो ही इसको protein को इस्तमाल करते हैं जैसे दाल में protein होता है हम लोग लेते हैं तो वो protein जो है वो nitrogen से ही बना है क्योंकि आपको पता होगा amino acid की chain को protein कहते है और amino acid में माइन ग्रूप होता है NH2 जिसमें nitrogen है तो इस तरीके से protein को इस्तमाल के जाता है प्लांट के द्वारा और animal के तारह और फिर जब हम लोगों की death हो जाती है प्लांट की death हो जाती है तो फिर उसे bacteria द्वारा fix के जाता है तो यह cycle इस प्रकार चलती रहती है उमीद करती हूँ कि आपको nitrogen cycle समझ में आ गई होगी और अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया है तो please subscribe, share and like my channel thanks for watching Hi friends